डबल बुल ऑपरेशन से डरकर भाकपा माओवादी के एरिया कमांडर जतरू खिरवार उर्फ टाना खिरवार ने आज सरेंडर कर दिया। वहीं हथियार डालने वाले माओवादी जतरू ने कहा कि उसने सरकार की नई दिशा से प्रभावित होकर यह कदम उठाया। संगठन में शोषण भी बहुत होता है। आत्मसमर्पण एवं पुनर्वास नीति बेजोड़ है। हिंसा की राह छोड़ समाज की मुख्य धारा से जुड़ने का बेहतर मौका है। लोहरदगा के डीसी, एसपी, डीएसपी एवं सीआरपीएफ एक सौ अट्ठावन के समादेष्टा की मौजूदगी में एरिया कमांडर ने सरेंडर किया। जतरू खेरवार के खिलाफ केवल लोहरदगा के किस्कू और पेशरार थाने में कुल सत्रह संगीन मामले दर्ज है। कई मामलों में वह मोस्ट वांटेड था। लंबे अरसे से पुलिस को उसकी तलाश थी। झारखंड के उग्रवाद और नक्सलवाद के खात्मा के लिए पुलिस लगातार एक्शन मोड में है। सूबे के डीजीपी नीरज सिन्हा के कड़े रुख का ही नतीजा है कि गुजरे कुछ माह में केवल लोहरदगा में सत्ताईस खूंखार माओवादी और उग्रवादियों ने अपने अपने हथियार डाल सरेंडर कर दिया। इनमें कई इनामी नक्सली भी शामिल है। वहीं वांटेड माओवादियों को चेतावनी दी गई है कि समय रहते वह नई दिशा नीति के तहत सरेंडर कर दे, वरना अंजाम भुगतने को तैयार रहे। वहीं झारखंड के आम से लेकर खास तक से अनुरोध किया गया कि अगर उन्हें किसी उग्रवादी या माओवादी के बारे में कुछ जानकारी देनी हो तो वो बेखौफ दे सकते हैं। जानकारी देने वालों के नाम और पता को बिल्कुल गुप्त रखा जाएगा। झारखंड पुलिस के वेबसाइट पर वांटेड माओवादी, उग्रवादी और अपराधियों की लिस्ट उपलब्ध है। एक समय था जब लोहरदगा में माओवादियों की हुकूमत चलती थी, पर अब ऐसा नहीं है। लोगों का डर भय दूर हुआ है।